अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं अस्मा अंजुम। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे CTET 2021 और उसमें जो आने वाला टॉपिक है स्क्वायर रूट, जो कंपलसरी क्वेश्चन आता ही है स्क्वायर रूट पर, उसके शॉर्टकट ट्रिक्स देखेंगे। प्रीवियस पेपर में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसी को सॉल्व करेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है कि सिर्फ वैल्यू चेंज हो जाती है, पैटर्न वही रहता है, लेकिन हम पूरे नहीं करेंगे, कुछ करेंगे उसमें से सिर्फ। तो स्क्वायर रूट की शॉर्टकट ट्रिक्स देखेंगे जो आपको CTET मैथ्स पेपर सेकेंड जो है उसमें भी काम आएंगी, प्लस टेट एग्ज़ाम जो है उसमें भी ये आता है। स्क्वायर रूट और क्यूब रूट टेट के सिलेबस में भी है, तो ये इसमें भी आपको आता है। लेकिन उससे पहले CTET paper first and paper second की बैच, न्यू बैच स्टार्ट हो रही है ट्वेंटी सिक्स जुलाई से, तो वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए और अपने फ्रेंड्स को बताइए। चलिए करते हैं। इफ़ ए की पावर थ्री या a raise to three is equal to one plus seven, three raise to three is equal to one plus seven plus b and b and four की power three is equal to one plus seven plus c, then the value of a plus b plus c is, यानी कि सिंपल सा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको बताना है कि a plus b plus c क्या होगा। तो ए, अब ये हमें ए यहाँ से मालूम करना पड़ेगा, प्लस सेवन, तो a is equal to eight, और यहाँ ए क्या है, ए की पावर थ्री यानी कि क्यूब, तो इसलिए हम इसे क्या करेंगे, ए की पावर थ्री है इसलिए हम इसका क्यूब रूट निकाल लेंगे एट का। तो हमें पता है कि two into two into two या फिर टू का क्यूब जो है वो एट होता है, इसलिए ये आ गया हमारा टू, क्योंकि टू का रूट क्यूब करने पर हमें एट मिलता है, तो a is equal to two. अब बी मालूम करना है हमें, तो बी के लिए दिया गया है थ्री की power three is equal to one plus seven plus b, तो थ्री की पावर थ्री यानी कि ट्वेंटी सेवन, क्योंकि थ्री का क्यूब होता है twenty seven is equal to eight plus b. अब हमें बी कैसे मिलेगा, b is equal to twenty seven minus eight, तो b is equal to twenty seven में से एट माइनस कीजिए तो वो हो जाएगा नाइनटीन। अब सी निकालना है, तो फोर की power three is equal to one plus seven plus c. Four की पावर थ्री यानी कि फोर का क्यूब होता है sixty four is equal to eight plus c, तो सी हो जाएगा सिक्सटी फोर में से एट सब्सट्रैक्ट कीजिए, वो हो जाएगा सिक्सटी फोर में से एट गए फिफ्टी सिक्स।
फिफ्टी सिक्स। और अभी हमें क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, A plus B plus C बोलना है। तो ए है टू प्लस बी है नाइनटीन और सी है फिफ्टी सिक्स। इनका एडिशन कर लीजिए, nine plus six fifteen, fifteen plus two seventeen, seventeen का सेवन वन गया, आ, ये फाइव और ये सिक्स और वो one seven, seventy seven, seventy seven इसका आंसर होगा, ये option one seventy seven. Simple है फ्रेंड, इसमें बताया गया है आपको कि पावर दे दी गई है। देखिए यहाँ पे बस ये पावर पे वर्क करना है आपको, उनका क्यूब निकालना है, उससे ए बी सी मालूम हो जाएगा। ए बी सी मालूम होते ही उनको ऐड करना है और एडिशन तो आता है बस। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी पूछा गया था 2013 में, one half of, one half of one point two into ten की पावर थर्टी इस क्या होगा। अब वन हाफ का मतलब क्या होता है कि आपको टू से उस वैल्यू को डिवाइड करना है। वन हाफ यानी कि वन बाय टू, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये टू, टू से डिवाइड करना है। तो हम पहले टू से डिवाइड कर लेते हैं इसको। टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। अब यहाँ पे वन पॉइंट टू है तो हम क्या करेंगे, पॉइंट लगा के ज़ीरो पॉइंट इसे सिक्स करेंगे, तो ये हो गया zero point six into ten की पावर थर्टी। अब देखिए हम आगे कैसे करेंगे। अब यहाँ टेन की पावर है और यहाँ पे देखो पावर में बताया गया है ऑप्शन में टेन की पावर के साथ भी वर्क करना है, लेकिन हम पॉइंट सिक्स की पावर कैसे निकालेंगे या इसे हम किस तरह से लिख सकते हैं। देखिए फ्रेंड, यहाँ पॉइंट है ना, तो पॉइंट के बदले कभी भी लिख लेना वन और उसके बाद जितने भी डिजिट है उतने ज़ीरो। यहाँ पे डिजिट वन है, एक ही है, सिक्स दिया गया है तो ज़ीरो, तो इसका मतलब क्या हो गया सिक्स बाय टेन। इस तरह हम इसे सिक्स बाय टेन में कन्वर्ट करते हैं। ये तो आपको पता होगा, जिन्हें नहीं पता है उसके लिए मैं बता दी हूँ। तो अब हम इसे कैसे लिखेंगे, सिक्स इंटू टेन की पावर थर्टी अपॉन टेन। तो सिक्स इंटू टेन की पावर थर्टी, अब ये जो टेन है इसकी पावर वन है, इसे ऊपर लेकर जाएंगे तो वो प्लस वन है पावर उसकी, तो माइनस वन हो जाएंगी। तो सिक्स इंटू टेन की पावर ट्वेंटी नाइन, क्योंकि थर्टी में से माइनस वन करेंगे तो ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। ये हो गया हमारा आंसर। अब ऑप्शन में देखिए, ये ऑप्शन में थर्टी है नहीं, ये इसमें भी थर्टी है, पावर फिफ्टीन पावर नहीं आ रही, टेन की पावर ट्वेंटी नाइन इसमें आ रही है और यहाँ पे सिक्स पॉइंट ज़ीरो दिया गया है। फ्रेंड्स सिक्स पॉइंट ज़ीरो का मतलब सिक्स ही होता है, क्योंकि पॉइंट के बाद अगर आप कितने भी ज़ीरो लगा दो तो वो ऐसे कट जाते हैं, तो इसलिए ये तो हमें पता है। तो ये हो जाएगा six point zero into ten की पावर ट्वेंटी नाइन।
The value of to की पावर ए ब्रैकेट के बाहर फिर से पावर बी सी दी गई है अपॉन फाइव की पावर बी और फिर ब्रैकेट के बाहर ए सी दिया गया है, वेयर ए टू है, बी थ्री है और सी ज़ीरो है। तो यहाँ पे आपको इनकी जो पावर है ए की जो वैल्यू की पावर है, जैसे कि टू की पावर ए बी सी, तो वहाँ पे उन्हें रखना है वैल्यू को, बी की पावर बी सी ए है तो वहाँ उन्हें रखना है, ए बी सी की पावर जो भी वैल्यू दी गई है उसे रखना है। सिंपल क्वेश्चन 2015 में पूछा गया था। अब फ्रेंड हमें पता है कि जब भी किसी की पावर इस तरह से ब्रैकेट के बाहर बाहर भी जो पावर दी जाती है तो आपस में इनको क्या करते हैं हम मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा A B C upon five की पावर बी ए सी, यानी कि आपस में क्या हो जाते हैं पावर पावर मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। तो टू इंटू ए की पावर क्या दी गई है, टू इंटू बी थ्री है इंटू सी ज़ीरो है, सॉरी ज़ीरो है। उसके बाद फाइव की पावर क्या दी गई है, बी, बी यहाँ पर थ्री है इंटू ए टू है और सी ज़ीरो है। तो जब भी हम किसी को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर ज़ीरो ही आता है। तो टू की पावर ज़ीरो, फाइव की पावर ज़ीरो, तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं टू बाय फाइव, दोनों की होल पावर ज़ीरो। और जब भी किसी की पावर ज़ीरो आती है तो उसकी वैल्यू हमेशा वन होती है। जैसे कि अगर मैं आपको बोलूँ कि टेन की पावर ज़ीरो, तो कभी भी किसी भी नंबर की वैल्यू जब उसकी पावर ज़ीरो होती है तो उसकी वैल्यू वन होती है। तो यहाँ आंसर आ गया हमारा वन। ये मैंने आपको स्टेप समझने के लिए बताई हूँ, इतने स्टेप हमें एग्ज़ाम में नहीं करना है। आप पेपर में डायरेक्ट देख सकते हैं कि ज़ीरो से डिवाइड हो रही है, सॉरी ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया जा रहा है अगर, तो वहाँ आंसर ज़ीरो ही आने वाला है। और किसी भी वैल्यू की पावर जब ज़ीरो होती है तो उसकी वैल्यू वन ही होती है उस नंबर की। बस हमें इतना याद रखना था। तो ये कुछ क्वेश्चन लिए थे हमने और वो भी प्रीवियस पेपर के ही लिए थे, सिर्फ वैल्यू चेंज होकर आ जाती है। तो friends C T E T, Maha T T और टेट की ASAR INSTITUTE से ऑनलाइन और ऑफलाइन बैचेस स्टार्ट हो रही है ट्वेंटी सिक्स जुलाई से, जो paper first and paper second CTET दोनों के लिए है। इसी के साथ एक और चीज़ है जो महा टी टी भी होने जा रहा है, तो उसकी भी जल्द ही बैच स्टार्ट होने वाली है और उसके भी वीडियो मैं जल्दी ही अपलोड करूँगी।
टेट की भी बहुत जल्द हम क्लास फिर से स्टार्ट करेंगे। ऑलरेडी टेट की फाइव बैचेस हो चुकी हैं, हम और न्यू बैच स्टार्ट करेंगे जिसकी डेट अभी फिक्स नहीं की गई है। यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। अगर आपको सी टी टी, महा टी टी और T A I T TET exam के लिए जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं इस नंबर पे और रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं ऑनलाइन बैच के लिए। और मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे शेयर तो करना ही है, शेयर कीजिए, लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब तो आपने कर लिए, जो न्यू है वो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। टेक केयर, अल्लाह।